Good morning all of you. आज मैं एकेडमिक टॉपिक के ऊपर बात कर रहा हूँ। एग्जाम में आंसर्स कैसे लिखना चाहिए, कैसे प्रेजेंट करना चाहिए, जो बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है। तो मैंने उसके लिए कुछ टिप्स लिखे हैं, ये देख रहे हो आप, ये टिप्स है, ये दो पेजेस के टिप्स हैं कि एग्जाम में जो जो तरह के तुम्हारे डाउट होते हैं ना कि ऐसे लिखना चाहिए, ऐसे करना चाहिए, ये अटेम्प्ट होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, वो सब मैंने इसमें डिस्कस किया है। इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। मैं एक एक करके फटाफट बताते जाता हूँ, ठीक है। बहुत ये सारी चीज़ें मैं क्लास में तो बताता ही हूँ अलग अलग, अभी एक साथ बता रहा हूँ, बस यही है। फर्स्ट पॉइंट, पैराग्राफ्स या बुलेट्स। देखो कोई भी आंसर जब हम लोग एग्जाम में देते हैं तो उसके अंदर सपोज हमें फाइव पॉइंट्स बोलने हैं, तो it is better that you write the five points in separate five paragraphs और five bullets, like point number one, point number two, point number three. उससे होता क्या है, it becomes easier for the examiner to understand that this particular student knows all the five points, तो आपको मार्क्स ज़्यादा मिलता है। तो आप अपने जितने भी नॉलेज को आप जानते हो उसको आप ज़्यादा पैराग्राफ्स में डाल के बता रहे हो ताकि बंदा समझ जाए। सेकंड is case studies. अच्छा, ये बहुत बड़ा एक आ, मतलब स्टूडेंट लोग के दिमाग में गलत वहम फैला हुआ है, वो मैं बता देना चाहता हूँ। केस स्टडीज़ का आंसर कैसे दिया जाता है, आ, तीन पार्ट में मत दो प्लीज़, दो पार्ट में दो। एक रखो लीगल, ये देखो इधर, एक रखो लीगल प्रोविजन और दूसरा रखो केस एनालिसिस विद कंक्लूजन। होता क्या है कि एक ट्रेडिशनल जो तरीका चलते हुए आ रहा है कि एग्जाम में कोई भी केस स्टडीज आएगा तो उसका आंसर करने का पैटर्न क्या होगा कि पहले लीगल प्रोविजन बताएंगे, फिर केस एनालिसिस करेंगे, फिर कंक्लूजन करेंगे। ऐसा करने के चक्कर में क्या होता है कि स्टूडेंट एक ही बात को बार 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 रिपीट करते रहता है, उससे आपको कोई मार्क्स नहीं मिलने वाला, एग्जामिनर इरिटेट हो जाएगा, उल्टे नुकसान हो जाएगा। Please don't do that. And तुम्हारा भी तो टाइम का कीमत है यार, तीन घंटे में तुमको पूरा पता नहीं कितना अटेम्प्ट करना है, तो तुम प्लीज़ ये मत करो। दो पोर्शन काफ़ी होता है। फर्स्ट आप लीगल प्रोविजन दे दो और सेकंड में आप केस एनालिसिस और कंक्लूजन एक साथ ही आप मिक्स करके दे दो। ये पहली बात मैं बताने जा रहा हूँ, एकदम इंपॉर्टेंट। दूसरी बात है, जब आप केस स्टडी का आंसर लिखो तो आपको हेडिंग देने की जरूरत नहीं है। मतलब you write the legal provision and then you do the case analysis with conclusion, but you don't have to give a heading. ऊपर हेडिंग में तो legal provision underline, case analysis with conclusion underline, don't do that. वो हम लोग क्लास में देते हैं तुमको समझाने के लिए, ठीक है। एग्जाम में जाके वैसे चमकाने का जरूरत नहीं कि देखो मैं कितना शाना हूं, मैं लीगल प्रोविजन दे रहा हूं फिर case analysis. You don't do that, you just put them in separate paragraphs और सेपरेट बुलेट्स, दैट्स ऑल, ठीक है। ये बस ये स्ट्रक्चर आपको अपने दिमाग में रखना है, ये नहीं कि आपको एग्जामिनर को दिखाना पड़ता है कि देखो लीगल प्रोविजन ये है, केस एनालिसिस कंक्लूजन ये है, आपको बताने की जरूरत नहीं, वो बंदा समझदार हो, समझ जाएगा खुद अपने आप, ठीक है। मतलब don't do something which is repetitious. आपके रेपिटेशन करने का जो, अच्छा कुछ स्टूडेंट्स लोग जानबूझ के रिपीट भी करते हैं किसी चीज़ को बार बार कि उनको आंसर में लेंथ बढ़ाना है। Examiner can see through that trick, वो आपकी इस ट्रिक को समझ जाएगा, समझ रहे हो। एक एग्जामिनर के पास 400-500 कॉपीज जाती है और वो कितने टाइम से वो पेपर चेक कर रहा है, तो वो आराम से आपकी ट्रिक को समझ जाएगा। तो आप ये सब ट्रिक मत करो, नुकसान होता है, फायदा नहीं होता है।
ठीक है। थर्ड, सेक्शन नंबर और केस Law को लेकर स्टूडेंट में बहुत ज़्यादा आता है कि सर मेरे से याद ही नहीं हो रहा, मेरे से याद ही नहीं हो रहा, मैं क्या करूं। मैं आपको बता देता हूं, देखो ठीक है, पहली बात तो सबसे ज़रूरी होता है आंसर का कंटेंट। अगर सेक्शन नंबर और केस Law आप लिख के आ रहे हो तो इट्स वेरी गुड, बुक्स में लिखा हुआ रहता है, ये सब कुछ है, बट the point is कि इम्पॉसिबल है इतना सारा सेक्शन नंबर और केस Law याद करना। तो क्या किया जाए, मैंने तीन टिप्स बताए हैं, देख लो। पॉइंट नंबर वन ए, अगर आपको अच्छे से याद है एग्जाम में कि भाई इस आंसर का सेक्शन नंबर फलाना यही है या केस Law ये, तब आप लिखो, वरना प्लीज़ स्किप कर दो। सेकंड, एटलीस्ट घर में ये कोशिश करो कि जो इंपॉर्टेंट सेक्शन नंबर्स होते हैं जिसको मैं स्टार मार्क कराता हूँ, कम से कम वो याद कर लो, ठीक है। एंड थर्ड, केस Law का जो नाम होता है ना, अच्छा जिनको नहीं पता मैं बता देता हूँ, केस Law और केस स्टडी में फर्क होता है। केस Law मतलब जो आप लीगल साइटेशन या लीगल जजमेंट पढ़ते हो कोर्ट का, उसको केस Law बोलते हैं। जैसे someone versus someone, that's a case law. और उसी के ऊपर एक स्टोरी के फॉर्मेट में जब क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, that's called case study. So case study and case law are two separate things, okay. तो केस Law के जो नाम होते हैं ना, समवन वर्सेस समवन, वो याद करना है कि नहीं। मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल सकता हूँ कि मत याद करना, बहुत मुश्किल होता है याद करना, हम लोग भूल जाते हैं और गड़बड़ करके आ जाते हैं, ठीक है। सपोज एक बंदे का नाम है वामन लाल, आपने गलती से एग्जाम में वामन चंद लिख दिया क्योंकि आप भूल गए थे, गया काम से, ठीक है। तो डोंट do that, कोई ज़रूरत ही नहीं है। इससे बढ़िया केस Law का जो जजमेंट आया था, जज का जो लॉजिक था वो दो। जजमेंट याद रखो कि क्या जजमेंट होगा अल्टीमेटली और उसका लॉजिक क्या था वो याद रखो, वो एग्जाम में लिखो। नाम याद करने की जरूरत नहीं है। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ यार, Final का डायरेक्ट Tax का पेपर था मेरा, ठीक है, मतलब जब मैं स्टूडेंट था की बता रहा हूँ, 2010 की बात है। तो क्या हुआ कि ये मेरे को याद ही नहीं हो रहे थे केस Law के नाम, तो मैंने लास्ट में बोला भाई अब नहीं हो सकता, और एक काम करो सारा सेक्शन नंबर याद करो। मैं इनकम Tax का पूरा बेयर याद कर लिया था, पर केस Law के नाम याद नहीं किए, ठीक है। मुझे अच्छे से याद है एग्जाम में मैंने 80 मार्क का अटेम्प्ट किया था and I got 70 something in exam. Final का डीटी का बता रहा हूँ, Final का डीटी का, ठीक है। तो केस Law का नाम नहीं भी याद करोगे तो चलेगा, ठीक है, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, you will get full marks, okay. अच्छा, एक और मैं इसमें चेतावनी देना चाहता हूँ, कई स्टूडेंट्स लोग एक फिर से एक चीप ट्रिक लगाना चाहते हैं। अगर सेक्शन नंबर आपको याद नहीं आ रहा है या केस Law का नाम याद नहीं, तो आप ये प्लीज मत लिखो as per the relevant provision of Companies Act या as per the relevant court judgement, ऐसा मत लिखो। You don't have to start your answer with as per. आपसे एक सवाल पूछा जा रहा है, आप सीधा आंसर दो। मैं एक सिंपल बोलता हूँ, मैंने तुमसे पूछा what is your name, तो तुम्हारे लिए सीधा तुम अपना नाम बोल सकते हो Siddharth Agarwal. तुमको ये बोलने की तो जरूरत नहीं है my name is Siddharth Agarwal, कोई जरूरत नहीं है, आप सीधा बोलो ना, नाम बोलो अपना। तो वैसे आंसर में ये जरूरी नहीं होता कि you should always start with as per section number so and so और case law so and so. You straight away write the answer. No, don't go for cheap trick कि as per the relevant provision. अगर आपने ना पांच आंसर्स में लगातार यूज कर दिया ना as per the relevant provision, उसको इतना गुस्सा आ जाएगा वो नंबर काट देगा फालतू का। तो चीप ट्रिक्स में मत जाओ, सीधा आंसर लिखो, कोई दिक्कत नहीं है, घबराने की कोई बात नहीं है।
टू द पॉइंट आंसर। अच्छा, कई बार ऐसा होता है कि एक क्वेश्चन जो आ रहा है वो जिस थ्योरी पे या लीगल प्रोविजन पे बेस्ड है उसके अंदर पाँच बातें हैं बोलने के लिए, पर जो क्वेश्चन आया वो सिर्फ पाँच में से एक ही बात के ऊपर आया है। तो सर मुझे वो पूरा का पूरा थ्योरी फाइव पॉइंट्स लिखना पड़ेगा या सिर्फ जो उसमें काम का एक पॉइंट था वो लिखना पड़ेगा? सिर्फ जो काम का एक पॉइंट है वो लिखना है, आपको पूरा लिखने की जरूरत नहीं है। It is a waste of time. और बहुत अभी टाइम पे मैं आऊँगा, टाइम मैनेजमेंट पे, तो मैं बता रहा हूँ बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो सिर्फ जो पूछा आपसे वो आप जवाब दो, उसी को पकड़ के आप ज़्यादा एक्सप्लेन करो रादर देन कि फालतू के चार पॉइंट लिख रहे हो जो उस आंसर से कनेक्टेड भी नहीं है। नेक्स्ट सर कौन सा पहले अटेम्प्ट करना चाहिए एग्जाम में, हॉल में बैठ के एमसीक्यू के डिस्क्रिप्टिव? कोई स्टैंडर्ड रूल नहीं है, हर इंसान का अपना अलग कंफर्ट लेवल होता है। मेरा सिंपल सा लॉजिक है, जो आपको आता है आप पहले अटेम्प्ट करो। आपको एमसीक्यू पहले आ रहा है आप पहले अटेम्प्ट करो, आपको डिस्क्रिप्टिव पहले आ रहा है वो अटेम्प्ट करो, कोई फर्क नहीं पड़ता कौन सा पहले अटेम्प्ट कर रहे हैं। जो तुमको आता है वो लिखना चालू करो। स्पीड एंड हैंड राइटिंग, अक्सर हम सुनते हैं कि स्टूडेंट्स का इतने मार्क का छूट गया, हॉल, हॉल से बाहर निकले स्टूडेंट बोलता है अरे मेरा टेन मार्क का छूट गया, मेरा ट्वेंटी मार्क का छूट गया, मेरा थर्टी मार्क का छूट गया। इससे बड़ा ब्लंडर कुछ नहीं हो सकता। आपको जो चीज़ आ रही है वो आप लिख के नहीं आ पा रहे हो, इससे बड़ा ब्लंडर क्या होगा। तो प्लीज़ स्पीड शुरू से मेंटेन करो एकदम, मतलब स्पीड, मैं टाइम मैनेजमेंट में तो आऊँगा ही नीचे अगले, पर स्पीड तुम्हारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, पैरामाउंट इंपॉर्टेंस। और हैंड राइटिंग ऐसी होनी चाहिए कि भाई सामने वाला पढ़ के समझ जाए, बस दैट्स ऑल। आपको डेकोरेट नहीं करना है। Don't try to write beautiful handwriting. मतलब हर इंसान का ना दो तीन हैंड राइटिंग होता है, एक बेस्ट हैंड राइटिंग, एक worst handwriting. Go with your worst. समझ में आना चाहिए बस, सामने वाले को इतना होना चाहिए, सुंदर हैंड राइटिंग बनाने का जरूरत नहीं है, ठीक है। डेकोरेट मत करो आंसर को, ज्यादा आंसर को ज्यादा समझा के ऐसे करें ऐसे करें, एक काम करते फूक मार देते हैं, फू फू, ये सब मत करना, ठीक है। जो होता है ना ओवर डेकोरेट करने की, मतलब मैं मजाक में भले बोल दिया, पर ओवर डेकोरेट करने की टेंडेंसी वो मत करना। एक घंटे में तुमको रियलाइज हो जाएगा, एक घंटे मतलब देखो हम लोग का जो पेपर होता है तीन घंटे का होता है, तो पहले एक घंटे तक तो हम लोग स्लो रहते हैं, ये स्पीड होती है हमारी, ठीक है। और फिर जब एक घंटा बीतता है तब हम लोग की जान निकलनी चालू हो जाती है कि यार इतना मार्क का बचा हुआ है, मैं तो यहाँ पे खड़ा हूँ। तब दो घंटे में तुम ऐसे रॉकेट की तरह भागते हो। तो ये मत करो, उससे नुकसान हो जाता है। बाद के दो घंटे में जो अस्सी मार्क का अटेम्प्ट करोगे उसमें नुकसान कर बैठोगे। पहले बेल बजते जब लिखना चालू है, स्पीड, डेकोरेशन नहीं चाहिए, बस सामने वाले को मेरा बात समझ में आना चाहिए, बस fast. Can I use diagrams and tables for answering an exam? See, अब जवाब है यस, बिकॉज बहुत पॉपुलर हो चुका है, ठीक है। ऑलमोस्ट सारे स्टूडेंट्स इंडिया में डायग्राम्स और टेबल्स के माध्यम से याद करते हैं because it is easier to remember, और वो लोग ऑब्वियसली जैसा याद करेंगे वैसा लिख के भी आएँगे। तो अब ये कॉमन प्रैक्टिस हो चुका है, एग्जामिनर्स लोग भी एक्सेप्ट कर चुके हैं, उनको अब इरिटेशन नहीं होता। तो आप डायग्राम या टेबल के माध्यम से बिल्कुल आंसर दे सकते हो। इट इज नॉट नेसेसरी कि आपको टेक्सचुअल पैराग्राफ्स में आंसर देना पड़ेगा, तो you can use them hundred percent sure, ठीक है।
Book language versus own language, इसमें मैं साफ बता देता हूँ, Law और Audit सब्जेक्ट में पूरा अलग ज्ञान चलता है। Law सब्जेक्ट में एक लाइन में मैंने लिख के दे दिया, Law में आंसर आता है, अपने भाषा में लिखो, नो प्रॉब्लम। Audit में पंगा है, Audit में लैंग्वेज भी बुक का चाहिए, पॉइंट्स भी बुक का चाहिए, नहीं तो मार्क्स नहीं देगा। मैं क्लियर बता रहा हूँ, चाहे इंटर हो चाहे Final हो, ठीक है। इंटर वाले भी समझ जाओ आप लोग, दो स-, तीन, आज से तीन साल पहले आप लोग का पूरा सिलेबस का पेपर पैटर्न वगैरह सब चेंज हो गया था, अब वो पहले वाला टाइम नहीं रहा। तो इंटर हो या Final हो, ज़्यादा तो Final वालों का पर, मतलब दिक्कत होता है, पर इंटर वाले दोनों में बोल रहा हूँ, Audit सब्जेक्ट में उनको बुक के पॉइंट्स चाहिए, बुक की लैंग्वेज चाहिए। आपकी नॉलेज बहुत अच्छी है, आप मन से लिखो, नहीं मिलेगा नंबर, ठीक है। तो प्लीज़ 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 इस बात को जितनी जल्दी एक्सेप्ट करो और उस पर काम करना चालू कर दो, उतना अच्छा रहेगा कि यस मैं याद कर रहा हूँ, लिख रहा हूँ, क्योंकि Audit में है भाई ऐसा लैंग्वेज का लफड़ा है, ठीक है। रीडिंग टाइम में सर हम क्या करें, पंद्रह मिनट का रीडिंग टाइम अगर आपको मिलता है पेपर के पहले, तो बता रहा हूँ एक एक करके। नंबर वन पॉइंट है, फटाफट पंद्रह मिनट के अंदर पूरे पेपर को स्कैन करो, जल्दी से पढ़ो और देखो, मार्क करो, ये आता है ये नहीं आता, ये आता है ये नहीं आता, ये आता है ये नहीं आता, मार्क करना चालू करो, ठीक है। ताकि जब घंटी बजे ना, लिखने का टाइम चालू हो, तो जो जो आता है फटाफट रॉकेट की स्पीड से पहले एक घंटे में मेरे को अटेम्प्ट करने का है, ठीक है। सेकंड आपको क्या करना है कि पंद्रह मिनट के रीडिंग टाइम में ना, अगर आपको जैसे कुछ कुछ थ्योरी ऐसी होती है जो हम भूल जाते हैं तुरंत ही, अभी हॉल में रिवाइज करके उसे लेकिन तुरंत भूल जाएँगे, तो आप देखिए कि अभी अभी मैं रिवाइज करके आया, मेरे को ताज़ा याद है, ये पाँच नंबर का क्वेश्चन है, इसका पाँच पॉइंट्स है, तो को अगर पॉसिबल हो पाए तो प्लीज़ क्वेश्चन पेपर में बगल में थोड़ा सा स्क्रिबल कर लेना, ठीक है। इसको लेके एग्जाम में नियम ये होते हैं कि आप अपने क्वेश्चन पेपर पर कुछ मत लिखो, वरना it will amount to unfair means और चीटिंग। लेकिन मैं ये भी बता देता हूँ कि कोई स्टूडेंट अगर शांति से अपना पेपर, मैं अपना बता सकता हूँ, अपना एक्सपीरियंस, मैं हर बार एग्जाम में जब भी किया हूँ, मैं घुसा, मेरे को जब ये जैसे क्वेश्चन में मिला, बगल में मेरे को दिख रहा है कि यार ये आंसर मेरे को आता है पर इसका पॉइंट्स मैं भूल जाऊँगा, तो मैं छोटा छोटा तुरंत लिख लेता था और मैं कभी भी इधर उधर झांकता नहीं था। मतलब मैं पेपर अटेम्प्ट कर रहा हूँ, मैं अपना एकदम उसी पे फोकस कर रहा हूँ, मैं कुछ भी मेरा ध्यान नहीं जा रहा है, कहीं भी और ध्यान नहीं दे रहा हूँ, मैं अपने काम से मतलब रख रहा हूँ। तो कभी कोई एग्जामिनर आके मेरे को टोका तो नहीं, कभी नहीं टोका, कभी भी नहीं टोका। बिकॉज भाई हम लोग भी एक प्रोफेशनल कोर्स का एग्जाम दे रहे हैं, वी आर ऑल एडल्ट्स, कोई छोटे बच्चे तो लगते नहीं है। एग्जाम में जो स्टूडेंट बैठा हुआ है, जो एग्जाम दे रहा है इंटर Final का, वो कम से कम बीस साल या बाईस साल या चौबीस साल का कुछ होगा, तो वी आर ग्रोन एडल्ट्स। तो ऐसा नहीं कि वो लोग बैठ के सब एकदम टुटपुंज की तरह ट्रीट करेंगे तुमको, तुम अपने काम से काम करो तो को-, कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा। तो क्वेश्चन पेपर आप पॉइंट स्क्रिप्ट कर सकते हो, ठीक है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, पर फिर भी देख लेना मौका कैसा है, वो जो बंदा इन्विजिलेटर कैसा है, ऑल दैट, ओके। तो मैं स्क्रिबल करना पसंद करता हूँ क्योंकि मैं भूल जाऊँगा नहीं तो। एक बार घंटी बज गई, start with the rocket speed, टाइम मैनेजमेंट, हमें तीन घंटा मिलता है सौ मार्क के पेपर को अटेम्प्ट करने का। तीन घंटा मतलब होता है 180 minutes, which means 1.8 minutes for every mark, ठीक है। हाउएवर ये थ्योरेटिकली तो सु, सुनने में सही लगता है, प्रैक्टिकली ये वर्क नहीं करता। कारण कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो मार्क्स से ज्यादा टाइम डिमांड करते हैं और कुछ होते हैं जो कम डिमांड करते हैं। ये एमसीक्यूज में भी है और डिस्क्रिप्टिव में भी है। कुछ तो फटाक से हो जाएगा, कुछ में टाइम लगेगा। तो इवेंचुअली क्या होता है, जो सौ मार्क का पेपर है उसमें इतने मिक्सचर ऑफ क्वेश्चन आंसर होते हैं कि वो बैलेंस आउट कर देते हैं, किसी में कम टाइम लगा, किसी में ज्यादा टाइम लगा, ठीक है। तो वो थ्योरी जो है कि 1.8 मार्क्स ही एक, एक मार्क के लिए 1.8 मिनट स्पेंड करना, वो कोई जरूरी नहीं है। हाँ, मेरा इंपॉर्टेंट सजेशन है जो मैंने अभी ग्रीन कलर में हाईलाइट किया है, सौ मार्क का पेपर है, हमारी स्पीड फर्स्ट आवर में ऐसी होती है, फिर सेकंड थर्ड आवर में रॉकेट हो जाती है, ठीक है। ये बहुत बड़ा ब्लंडर है। उससे क्या होता है, सेकंड थर्ड आवर में जो आप सपोज आपने फर्स्ट आवर में केवल बीस मार्क का अटेम्प्ट किया, स्लो चल रहे थे आप, पहला घंटा बीतते आपकी नज़र पड़ी घड़ी पे, अब आपके होश उड़ जाएंगे कि भाई अस्सी मार्क का मेरे को अटेम्प्ट करने का है in the next two hours. तो आप रॉकेट स्पीड से जब आप अटेम्प्ट करते हो ना, तो होता क्या है, आप पॉइंट्स लिखने भूल जाते हो, जो आंसर के अंदर जो कुछ कुछ पॉइंट है वो आपके छूटते जाते हैं और उससे मार्क्स भी कम होते जाता है। तो please don't do that blunder. मैं एकदम ऑप्टिमम बता रहा हूं, फर्स्ट आवर के अंदर अगर 30 मार्क का अटेम्प्ट कर लिया बेस्ट है sir. I am not saying कि फर्स्ट आवर में 50 मार्क का अटेम्प्ट कर लो, 40 मार्क का अटेम्प्ट कर लो, 35 मार्क का अटेम्प्ट कर लो, no, I am saying first one hour जो है उसमें 30 मार्क का अटेम्प्ट कर लो, that is good enough. Target बना लो, मेरे को एकदम स्पीड दिखना है, तीन, एक पहला घंटा में 30 मार्क का मेरा खत्म होना ही चाहिए। जब पहले घंटे में 30 मार्क खत्म हो जाएगा ना, I am telling you, तुम्हारा, तुम एक मोमेंटम पिकअप कर लोगे। फिजिक्स में एक वर्ड होता है मोमेंटम, मास इंटू वेलोसिटी, तुम, तुम एक मोमेंटम पिक कर लोगे और वो मोमेंटम जो है वो एक्सेलरेट मारेगा जोर से। बाद के दो घंटे में तुम अपने आप स्पीड में चले जाओगे और तुम अच्छा ही लिख के आओगे। तो टारगेट ये होना चाहिए कि फर्स्ट आवर में अपना 30 मार्क का हो जाए। स्टेशनरी, जो भी आपको रेलेवेंट स्टेशनरी पेन वगैरह अलाउड है एग्जाम में लिखने का, जिस कलर का अलाउड है वो आप ले जाइए और हमेशा एक्सेस क्वांटिटी ले जाइए ताकि आपको कोई दिक्कत फेस नहीं करनी पड़े। आप अपना स्टेशनरी बैग पहले से जमा लो, एक बार जमा लो कि बार बार नौबत नहीं आएगा, because exam में कुछ भी एग्जीजेंसी कंटिजेंसी हो सकता है। तो please keep extra stationery. Length of the answer को लेके बहुत जन मेरे से पूछते हैं कि सर आंसर कितना लंबा होना चाहिए। देखो, फाइव मार्क का answer typically half a page होना चाहिए, पर इसका कोई गारंटी नहीं है। Length of the answer depends on the answer itself. कुछ क्वेश्चंस के आंसर ही बाय नेचर बहुत छोटे होते हैं, मतलब पांच लाइन का आंसर इतना सा, पर मार्क्स फाइव है, तो आप उसका कुछ कर नहीं सकते, वो आंसर का नेचर पे डिपेंड करता है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि there is a standard length, ठीक है। हर क्वेश्चन का जो आंसर है वो अलग-अलग साइज का होता है, वो एक साइज का कभी नहीं होता। तो please don't worry about the length of the answer, you write whatever you know about that answer, ठीक है, सब लिखो बस। नेक्स्ट है मार्जिन। कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं कि भाई आंसर्स को लंबा बनाने के लिए, पेपर को भारी करने के लिए, एक तो ये बीकॉम नहीं है, ठीक है, कि वो लोग तुम्हारे आंसर को ऐसे उठा के तोलेंगे और फिर मार्क्स देंगे कि अच्छा ये लड़के ने आधे किलो का लिखा है इसको ज़्यादा मार्क्स, ऐसा नहीं होने वाला।
आप कितना सप्लीमेंट्री शीट लगा रहे हो वो नहीं होने वाला। तो ज़बरदस्ती का आंसर को वो लोग लंबा करने के लिए क्या करते हैं, दोनों साइड में मार्जिन बना देते हैं। एग्जामिनर को ये सारा चीप ट्रिक पसंद, मतलब एकदम पहले से पता है, he will get irritated. I am telling you, he will get, get irritated. अरे मार्जिन सिर्फ लेफ्ट साइड में एक होना चाहिए जहां पे बंदा जो एग्जामिनर हो मार्क्स दे सके। राइट साइड में मार्जिन ड्रॉ करना कोई पर्पस नहीं है। Don't draw margin on both side of the paper. Left side में मार्जिन या तो आंसर शीट में बना हुआ या बना रहे हो, बस दैट्स इनफ। राइट साइड में आपको मार्जिन देने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपनी जो हैंडराइटिंग है उसी के हिसाब से लिखो। आपको ऐसा नहीं करना है कि नहीं मेरी हैंडराइटिंग तो थोड़ी सी छोटी-छोटी है तो चलो आंसर को लंबा करने के लिए मैं मोटा-मोटा हाथी साइज का लिखता हूँ। Please don't do all these tricks, ये दिख जाता है। एग्जाम में सबसे इंपॉर्टेंट होता है स्पीड। शुरू से स्पीड के साथ अपनी बातों को तड़ातड़ तड़ातड़ रखना। तीन घंटे में अपना पूरा जो भी अंदर सामान है सब निकाल के पेपर पर डाल दो, that is the most important thing. तो ये सारे मेरे आंसरिंग Presentation टिप्स थे। I hope it helps you. ये जो राइटअप अभी आपको दिखाया दो पेज का, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। You can check it out also, you can keep it for reference. Thank you.